नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr. Vinod Raina है। आज हम बात करेंगे STDs के बारे में या STI। STD का मतलब है सेक्सुअली transmitted डिजीज या STI, सेक्सुअली transmitted इन्फेक्शंस। दोस्तों, जब भी आप कभी अनप्रोटेक्टेड सेक्स करते हैं या आप जब सेक्स करते हैं, आपने कॉन्डम लगाया और कॉन्डम लगाने के बाद वो फट गया, तो उसके बाद जो भी आपके साथ इन्फेक्शंस होंगे उन इन्फेक्शंस का नाम सेक्सुअली transmitted डिजीज होती। अब STDs में क्या-क्या हो सकता है? सबसे खतरनाक बीमारी जो है वो है HIV। दोस्तों, अगर आप किसी मसाज पार्लर में जाते हैं मसाज कराने के लिए, वहां पर आपने कॉन्डम यूज किया और कॉन्डम यूज करते करते आप सेक्स किया और सेक्स करते वक्त आपका कॉन्डम ब्रेक हो गया, तो उस वक्त उसके बाद जो इन्फेक्शन हो जाएगा उन इन्फेक्शंस का नाम हम कहते हैं सेक्सुअली transmitted डिजीज या STI। इसमें बहुत खतरनाक बीमारी जो है वो HIV है। अगर HIV हो गई तो आपको फिर लाइफ टाइम दवा खाना पड़ेगा, आपका इम्यून सिस्टम कंप्रोमाइज हो जाएगा, आपका सी डी फोर कम कम होगा, आपको लिम्फोसाइट्स में दिक्कत आ जाएगी और आपका ई एस आर बढ़ेगा, आपको सेकेंडरी इन्फेक्शन हो सकते हैं। दोस्तों, आप STD को बचाने के लिए बहुत सारे ऐसे चीजें हैं जो आप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपका कॉन्डम फट गया तो कॉन्डम फटने के बाद अगर आप 72 घंटे में हमारे पास आते हैं तो हम एक दवा स्टार्ट करते हैं जिसको हम कहते हैं PEP, Post Exposure Prophylaxis. तो उससे आपको HIV नहीं होगी, आप HIV होने से बच जाओगे। तो दोस्तों, बहुत बड़ी बात है, आपकी जिंदगी बच सकती है, आपको HIV नहीं होगी। तो इसलिए बहुत जरूरी है, अगर आप कहीं पे भी सेक्स करते हैं तो कोशिश करो कि अनप्रोटेक्टेड सेक्स ना हो, कॉन्डम यूज करें और कॉन्डम भी बहुत अच्छी क्वालिटी वाला कॉन्डम होना चाहिए। दूसरा, सेक्सुअल transmitted डिजीज में आती है बहुत खतरनाक बीमारी जिसको हम कहते हैं Herpes, Herpes जोस्टर या जेनिटल Herpes. इसमें क्या होता है कि छोटे-छोटे आपको दाने जेनिटल एरिया में, जेनिटल एरिया हो गया, नीचे जहां पर पेनिस है या वेजाइना है वहां पर आपको होंगे अल्सर्स, थोड़े-थोड़े छोटे-छोटे हो जाएंगे, उनमें फिर पानी भर जाता और फिर वो फट जाते, वो अल्सर्स में फिर दर्द स्टार्ट होने लग जाता है। अगर ये चीज हो रही है तो इसका मतलब है कि आपको जेनिटल Herpes होगी।
साथ में STDs में आता सिफिलिस, बहुत ही खतरनाक बीमारी है। अगर आपके बॉडी में सिफिलिस होती है तो आपको बहुत दिक्कत हो सकती है। प्राइमरी सिफिलिस कोई दिक्कत नहीं करता, लेकिन सेकेंडरी सिफिलिस क्या करता है, आप जब यहाँ पर हाथ में देखोगे, यहाँ पर आपको धब्बे धब्बे स्टार्ट हो जाएंगे, आपको यहाँ पर लगेगा, जी में आपको खड्डे हो जाएंगे, मुंह में छाले पड़ जाएंगे, आपको पूरे पैरों में नीचे आपको अल्सर्स हो जाएंगे, या आपके यहाँ पर जो पैर है इनमें भी इन्फेक्शंस आपको दिखेगा, पैचेस आते हैं पूरे इसमें बॉडी में। ऐसा ऐसा करके सिफिलिस फिर इंटरनल ऑर्गन्स में भी अटैक करता है, उसकी वजह से इन्फेक्शंस हो सकते हैं। तो दोस्तों बहुत खतरनाक बीमारी है, जानलेवा बीमारी है। सिफिलिस को कंट्रोल किया जा सकता है, सिफिलिस का इलाज है, प्रॉपर इलाज है और रुक सकता है। फिर एक और बीमारी है जिसका हम नाम कहते हैं, जिसको कहते हैं क्लेमीडिया। ये भी एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, इसका भी एक कोर्स होता है। अगर ये सेक्स करने के बाद आपको Chlamydia हो गया तो इसका भी इलाज है। फिर एक और बीमारी है जिसको हम कहते हैं Human Papillomavirus HPV या जेनिटल वैट्स, छोटे छोटे आपको मस्से से हो जाते हैं बॉडी में या जेनिटल ऑर्गन में हो जाएंगे छोटे छोटे मस्से, उनको जेनिटल वैट्स कहते हैं। तो दोस्तों अगर ये बीमारी है तो वैसे ये लाइलाज बीमारी है, लेकिन अगर आप डॉक्टर के पास टाइम पे जाते हैं, ये अपना इलाज स्टार्ट करते हैं, तो आप डैमेज जो आपकी बॉडी में होना है उसको आप रोक सकते हैं। नर्वस सिस्टम में अटैक करता है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं Human Papillomavirus से, लेकिन जो सबसे खतरनाक जो प्रॉब्लम करता है, ये बड़े बड़े मस्से आपके जेनिटल एरिया में करता है, वो बद्दा दिखता है। जैसे मान के चलो आप किसी के साथ सेक्स करना चाहेंगे तो उसको दूर से दिखेगा कि इसको HPV है, तो वो जाहिर सी बात है आपसे सेक्स नहीं करेगा। ऐसे और भी बहुत सारी बीमारियां हैं जो सेक्स करने की वजह से होती हैं। तो दोस्तों आपको बहुत ज़रूरी ध्यान रखना है पार्टनर चुनते वक्त कि पार्टनर कौन सा है, उसकी सेक्स लाइफ कैसी रही है, उसके कितने पार्टनर्स रहे हैं। बहुत ज़रूरी आपके उसके हेल्थ पे भी देना है कि अगर उसकी बॉडी पे पैचेस हैं, कोई छोटे छोटे दाने हैं, तो आपको सतर्क होना, क्योंकि देखिए बहुत सारे पेशेंट्स में Herpes देखा जाता है तो हम सेक्स कर लेते हैं, हम कहते हैं कि यार चल यार दाने ही तो हैं। या कभी कभार आप सिफिलिस देखते हो, आपको दिखता है कि वजाइना में जो ही आप पेनिस डालते हैं वहाँ पर दाने दाने हैं, तो आप उसको इग्नोर करते हैं, नहीं ये गलत है। या कभी कभार आप जेनिटल वैट्स देखते हैं किसी पेशेंट को, वहाँ पर आपको मोटे मोटे से दाने होते हैं, तो उन दानों को जब आप देखते हैं, नज़रअंदाज करते हैं, तो वैसे गलत है। अगर आपको लगता है कि ऐसी कोई भी पैचेस बॉडी में है तो आपको सतर्क होना चाहिए। सतर्क का मतलब है then आपको प्रोटेक्शन यूज करना चाहिए। अगर आप प्रोटेक्शन यूज करोगे तो प्रोटेक्शन से आपको बहुत ही ज़्यादा आपको प्रोटेक्शन मिलता है, आपको ट्रांसफ़र नहीं होता इन्फेक्शन। क्योंकि जो ही आप किसी भी पेशेंट के साथ जिसको Herpes है, अगर आप उसके साथ सेक्स करोगे तो आपको Herpes हो सकती है, अगर उसको सिफिलिस है तो आपको सिफिलिस हो सकती है, अगर उसको HIV है तो आपको HIV हो सकती है, अगर उसको Human Papillomavirus है तो आपको हो सकती है। देखिए, अगर आपको कोई पार्टनर मिलता है, मान के चले आप उसको जानते नहीं और आपको लगता है कि नहीं इसमें कोई इन्फेक्शन है, तो सिंपल सा एक टेस्ट होता है STD प्रोफाइल, कोई महंगा नहीं है, चार पाँच छः हज़ार रुपये का होता है, आप उसको कराओ, उससे आपको तकरीबन आइडिया हो जाएगा कि इसमें कोई बीमारी तो नहीं है। अगर बीमारी नहीं है तो आप अनप्रोटेक्टेड सेक्स कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कोई बीमारी है तो उससे दो चीज़ें होंगी, एक तो स्क्रीनिंग हो जाएगी, आपको पता चलेगा कि आपके पार्टनर को कौन सा इन्फेक्शन है, और दूसरा उस पेशेंट को भी पता चलेगा कि कौन सा जो आपका पार्टनर है उसको भी पता चलेगा उसकी कौन सी बीमारी है। अब मान के चलो उसको सिफिलिस उसको पता ही नहीं था, या उसको Herpes है तो आप उसको पता ही नहीं था, या उसको HIV है तो उसको पता ही नहीं था। तो दोस्तों उससे स्क्रीनिंग होगी। ये बेटर तरीका है अपने आप को प्रिवेंट करने का। लेकिन मेरी इल्तिजा है उन यंगस्टर्स के लिए जो आजकल बहुत सारे सोशल नेटवर्क साइट से आजकल दोस्त बनाते हैं, वो रैंडमली लड़की को पकड़ते हैं, उसके साथ सेक्स करते हैं। आजकल तो अलग ही चलन है, आजकल तो ग्रुप सेक्स चलता है, आजकल वाइफ स्वैपिंग चलती है। तो दोस्तों इन चीज़ों से बचिए, क्योंकि जहां पर आप Multiple Partners होंगे, जहां पर मल्टीपल ग्रुप सेक्स होगा, तो वहां पर STDs होंगी। तो ध्यान रखें, अपने आप को ठीक रखें, अपने आप को सावधान रखें। अगर आपने सावधानी नहीं रखी तो दुर्घटना हो सकती है। तो इसलिए कहते हैं कि आप हर वक्त सावधान रहें और हर वक्त प्रोटेक्शन का यूज करें। अगर आपको लगता है कि कोई भी शक लगता है कि ये आपका जो पार्टनर है उसको कोई इन्फेक्शन है, तो उसका टेस्ट कराओ। टेस्टिंग से आप तो बचोगे ही बचोगे, आप अपने पार्टनर को भी बचाओ। दोस्तों, अगर कोई भी सवाल आप करना चाहते हैं या मेरे को लिखना चाहते हैं, मेहरबानी करके नीचे लिंक है उसको क्लिक करिएगा, आप इस वीडियो को शेयर करिएगा, कमेंट्स में लिखिएगा अगर कोई भी आप वीडियो बनाना चाहते हैं, क्योंकि हम ये जो वीडियो है पेशेंट एजुकेशनल वीडियो है और हम खाली पेशेंट्स को एजुकेट करने के लिए इस सीरीज़ ऑफ जो हम ये सीरीज़ है STDs का ये हम बना रहे हैं। अगर कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी आपको हमसे सवाल पूछना है तो आप मेहरबानी करके कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि आपके पास वापस आऊंगा एक वीडियो बना के। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।